एक होता है वेल्थ गिविंग योग, जिसको आप धन योग बोलते हैं। पराशरी में चार स्थानों को धन स्थान माना है। पराशरी या वैदिक ज्योतिष में चार स्थानों को धन स्थान कहा है। कौन कौन से? 2, 9, 5 एंड 11। 2, 5, 9, 11, इन चार स्थानों को धन स्थान से जोड़ के देखा गया। जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया था कि धन स्थान राजयोग किस हिसाब से बनता है। राजयोग तब बनता है जब आपका विष्णु स्थान और लक्ष्मी स्थान आपस में संबंध बनाए, रिलेशन स्थापित करे, तब आपका राजयोग बनता है। और धन योग कब बनता है? धन योग बनता है जब आपका धन योग आपका तब बनेगा जब आपकी कुंडली में second house, fifth house, ninth house and 11th house, इनके लॉर्ड्स, ये टोटल हाउसेस कितने हैं? चार। इनके हाउस लॉर्ड कितने हैं? चार। तो इन चारों में से कोई भी दो हाउस लॉर्ड जो हैं वो आपस में संबंध यदि स्थापित कर ले, संबंध स्थापित कर ले, संबंधों का आपको पता है संबंध कैसे स्थापित करेंगे, साथ बैठेंगे, आमने सामने होंगे या राशि परिवर्तन करेंगे, तो इस केस में आपका धन योग जो है वो कुंडली में बन जाएगा। Second lord, fifth lord, ninth lord and 11th lord, इनका कॉम्बिनेशन जो है वो धन योग बनाता है। अब एक तो है कि धन योग बन गया, अब बात फिर से वही आएगी कि धन योग तो बन गया, लेकिन ये धन योग जो है फलीभूत किस प्रकार होगा, कोई भी योग है कुंडली में बनेगा। फॉर एग्जाम्पल आपने कहा कि ठीक है सर, हमें समझ में आ गया, हमारी कुंडली में धन योग बन रहा है, हमारी कुंडली में वेल्थ गिविंग कॉम्बिनेशन जो है वो कार्य कर रहा है, बट ये वेल्थ आएगी कहाँ से? क्योंकि वेल्थ आने के तो बहुत से तरीके हैं, 12 हाउस हैं, 12 अलग अलग प्रकार से वेल्थ आ सकती है। तो इसका आंसर ये है कि ये योग, ये पर्टिकुलर योग जिस जगह बनेगा, जिस स्थान पर बनेगा, उस स्थान से आपको वेल्थ की प्राप्ति होगी। मान लीजिए किसी की कुंडली में धन योग जो है वो छठे घर में बन गया, तो आपको छठे घर के माध्यम से धन की प्राप्ति होगी। अब मान लीजिए छठे घर में धन योग बन रहा है और 12वें घर में कोई भी नहीं है, तो जब कोई भी योग किसी पर्टिकुलर हाउस में बनता है और उसके सामने वाले हाउस में कोई भी प्लेनेट ना हो, तो वो हाउस भी सोर्स बन सकता है उस धन योग का। जैसे मान लीजिए 6th house में किसी के धन योग बना हुआ है, छठे घर में धन योग बन गया, लाइक दो प्लेनेट बैठ गए, सेकंड और नाइन्थ का लॉर्ड बैठ गए, या फिफ्थ और नाइन्थ का बैठ गए, या सेकंड एंड 11th का बैठ गया, फिफ्थ एंड 11th का बैठ गया, इस प्रकार बैठ गया। तो सिक्स्थ में बैठे अगर दोनों प्लैनेट्स और 12th house खाली है, तो सिक्स्थ हाउस या 12th house, इन दोनों ही हाउसेस के द्वारा इस व्यक्ति को धन की प्राप्ति हो सकती है। क्लियर?
ऐसे ही एट्थ हाउस में धन योग बना हुआ है, आठवें घर में धन योग बना और सेकंड हाउस खाली है, तो आठवें के द्वारा भी आपको धन मिल सकता है और दूसरे घर के द्वारा भी आपको धन मिल सकता है। तीसरे घर में धन योग बना हुआ है तो तीसरे घर के द्वारा भी आपको धन योग की प्राप्ति हो सकती है, नाइन्थ हाउस के द्वारा भी आपको धन योग की प्राप्ति हो सकती है। धन योग बनेगा कैसे? सबसे पहले सेकंड हाउस, सेकंड लॉर्ड से बनने वाले धन योग के बारे में देखते हैं। सेकंड लॉर्ड से बनने वाले धन योग के बारे में देखते हैं। सेकंड हाउस का संबंध, सेकंड लॉर्ड का संबंध फिफ्थ से बने, नाइन्थ से बने या 11th से बने तो ये धन योग बनाएगा। पहला पॉइंट, सेकंड हाउस का संबंध, सेकंड लॉर्ड का संबंध फिफ्थ हाउस, नाइन्थ हाउस या 11th house से बने तो ये एक धन योग है। फिफ्थ लॉर्ड का संबंध, पंचमेश का संबंध नाइन्थ लॉर्ड से बने, 11th Lord से बने, ये एक धन योग है। और नाइन्थ लॉर्ड का संबंध 11th Lord से बने, ये एक धन योग। सारे आ गए, 2 5 2 9 2 11 5 9 5 11 9 11, इस प्रकार सारे आ गए। ठीक है, कुंडली पर नजर मारिए, क्या आप लोगों को कोई धन योग दिखाई दे रहा है कुंडली में?
नहीं दे रहा। सेकंड हाउस पर नजर मारिए, इस कुंडली में दूसरे घर पर नजर मारिए और देखिए कौन कौन से हाउस के लॉर्ड एक साथ बैठे हैं। चेक कीजिए, सेकंड हाउस का लॉर्ड और फिफ्थ हाउस का लॉर्ड दोनों यहाँ पर साथ में बैठे हैं। मतलब क्या है? ये एक धन योग है। ये कहाँ बन रहा है? ये सेकंड हाउस में बन रहा है और सेकंड के साथ क्या ये एट्थ हाउस पर भी अपने इफेक्ट डालेगा? यस। क्यों? क्योंकि एट्थ हाउस में कोई प्लैनेट नहीं है, कोई भी प्लैनेट एट्थ हाउस में नहीं है, इसलिए सेकंड और एट्थ दोनों हाउसेस के द्वारा धन दे सकता है। अब आप लोगों को पता है एट्थ हाउस किस चीज का है? एट्थ हाउस इनहेरिटेंस का है। एट्थ हाउस इनहेरिटेंस का है। तो इनहेरिटेड वेल्थ जो है वो इस व्यक्ति को मिल जाएगी, इनहेरिटेड वेल्थ इस व्यक्ति को मिलेगी। समझ में आ गया? ये फिफ्थ और सेकंड का कॉम्बिनेशन बन रहा है यहाँ पर सेकंड हाउस में, दिख रहा होगा साफ, कोई इश्यू नहीं है इसमें, ठीक है। दूसरा हॉरोस्कोप किधर है यार? एग्जाम्पल। अब ये कुंडली देखिए, अब इस कुंडली को देखकर बताइए धन योग कहीं है या नहीं?
इस कुंडली में कहां पर दिख रहा है आपको? दिख रहा होगा फिफ्थ लॉर्ड कौन है? पांचवें घर का स्वामी कौन है? चंद्रमा है। नाइन्थ हाउस का लॉर्ड कौन है? मंगल है। सेकंड हाउस का लॉर्ड कौन है? मंगल है। यहां पर चंद्रमा और मंगल आपसी संबंध बना रहे हैं, आमने सामने रहकर संबंध बना रहे हैं, तो ये भी एक धन योग बन रहा है। यहाँ पर भी सेकंड हाउस की स्थिति और एट्थ हाउस की स्थिति को ये मजबूत कर रहे हैं। मतलब क्या है कि यहाँ पर भी इस व्यक्ति को धन की प्राप्ति होगी। ठीक है, हैंड रेज करने का कोई फायदा नहीं है, अभी कोई क्वेश्चंस नहीं लिए जाएंगे। तो अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि एक कंडीशन मैंने आप लोगों को ये बताई कि अगर कोई धन योग एक साथ बन रहा है, लाइक कंजंक्शन से बन रहा है, वहां पर जिस घर में वो योग बनेगा और अगर सामने वाला घर खाली होगा तो वो घर भी एक्ट करेगा उस योग के लिए। अब यहां पर आपके सामने कंडीशन क्या आई कि यहां पर ये जो योग बना, उस योग को बनाने वाला एक प्लेनेट तो सेकंड हाउस में बैठा है और दूसरा प्लेनेट जो इस योग को बना रहा है वो एट्थ हाउस में बैठा है, और वो सेकंड हाउस और एट्थ हाउस में बैठकर आमने सामने परस्पर दृष्टि से धन योग बना रहे हैं। इस केस में भी आप कहेंगे कि जो प्लेटफॉर्म मिला है वो सेकंड और एट्थ दोनों को मिला है। यहां पर भी जो धन योग है वो सेकंड और एट्थ दोनों प्रकार से कार्य करेगा। धन योग की आवश्यकता क्यों होती है कुंडली में, क्या करता क्या है धन योग? सबसे पहली बात यह है कि धन योग आपके वेल्थ के पोटेंशियल को बढ़ा देता है, आपके वेल्थ के पोटेंशियल को बढ़ा देता है।
लेकिन क्या इस धन योग का जो अफेक्ट है वो आपको जीवन भर मिलता रहेगा? जैसा कि मैंने पहले भी आप लोगों को एक बात बोली है कि jyotish की एक गोल्डन लाइन जो है वो हमेशा काम करती रहेगी, और वो लाइन ये है कि योग बताते हैं ये फलित होगा या घटित होगा, और दशा बताती है ये कब घटित होगा। जिस समय आप धन योग को देख रहे होते हैं उस समय इंपॉर्टेंस ये नहीं रखता कि आपकी कुंडली में धन योग है या नहीं। इंपॉर्टेंस ये बात रखती है कि आपको वो धन योग कब मिलेगा या कब उसकी प्राप्ति होगी। अब मैं जैसे पहले भी एक दो बार एक्सप्लेन किया है, आज फिर आप लोगों को बताता हूं एक बार। मान लीजिए कोई फीमेल होरोस्कोप आ गया हमारे पास में, और उस फीमेल होरोस्कोप में जो धन योग का कॉम्बिनेशन है वो आठवें घर में बना हुआ है, एट्थ हाउस में बना हुआ है, राइट। अब एट्थ हाउस में जो कॉम्बिनेशन बना है, ये एट्थ हाउस फीमेल के लिए किसकी फैमिली हो गई? हस्बैंड की फैमिली हो गई, राइट। अपनी फैमिली कौन है? Second house. Partner की फैमिली कौन है? Eighth house. वहां धनयोग बन गया। और जिस समय विवाह हुआ उस समय इसी एट्थ हाउस में बन रहे धन योग में से किसी एक प्लेनेट की दशा या अंतरदशा चल गई, वो अपना रिजल्ट देगी। कहां ऑपरेट करवा रही है धन योग को? एट्थ हाउस में ऑपरेट करवा रही है। एट्थ हाउस सिर्फ पार्टनर की फैमिली ही नहीं है, पार्टनर का पैसा भी है। जैसे ही ये फीमेल शादी कर कर जाएगी, पार्टनर की फैमिली भी प्रॉस्पर कर जाएगी, पार्टनर के पास भी पैसा आ जाएगा।
और ये मार्क कर दिया जाएगा कि ये फीमेल बहुत लकी आई है। ऐसा ही होता है ना। एक्चुअल में दशाएं और अंतरदशाएं किस पर्टिकुलर टाइम पर क्या चल रही हैं वो बहुत मैटर करता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने बहुत से बच्चों की होरोस्कोपी पर काम किया, ठीक है, चाइल्ड होरोस्कोपी जो होती है, जिसमें अब आप खुद समझ के देखिए कि एक बच्चा जो है वो जन्म लेते ही तो धन अर्जन नहीं करना शुरू कर देगा ना। उसको बेचारे को क्या पता, उसको तो धन की डेफिनेशन भी नहीं पता होगी, धन का धा भी नहीं आता होगा उसको। लेकिन कई दफा जो बच्चा जन्म लेता है वो धन योग अपनी कुंडली में लेके आता है और उस धन योग वाले प्लेनेट की दशा उसके जन्म के समय ऑपरेट कर रही होती है। अब होता क्या है, मान लीजिए वो सेकंड हाउस को कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस कर रही है, तो पता चला पूरा का पूरा कुटुंब ही उतर गया, पूरा का पूरा कुटुंब ही प्रॉस्पर कर गया पैसे में। मान लीजिए नाइन्थ हाउस में बना है तो फादर को कुछ अलग ही प्रकार से गेन्स हो गए। तो इस प्रकार आप चीजों को मैच कर सकते हो कि क्यों कभी किसी व्यक्ति के जन्म पर या किसी नए व्यक्ति के आगमन पर क्या चीजें काम कर रही होती है। मैंने कितने सारे एग्जाम्पल्स ऐसे देखे जिसमें शुरुआती दशा या अंतरदशा ने व्यक्ति के पूरे जीवन की ना, मतलब पूरे जीवन का मार्किंग कर दी, पूरे जीवन की मार्किंग कर दी कि भाई ये व्यक्ति लकी है या अनलकी है। वो पूरा, मतलब वो कहते हैं ना कि first impression is the last impression. In that case I would say कि फर्स्ट दशा एंड अंतरदशा, जब कोई भी व्यक्ति आता है, एक पार्टनर के रूप में आता है या एक बच्चे के रूप में आता है, उस समय पर्टिकुलरली कौन सी दशा अंतरदशा ऑपरेट कर रही होती है, वो आपका लाइफ लॉन्ग इंप्रेशन क्रिएट कर देती है कि आप लकी हैं क्या अनलकी। एक बात बताइए, अगर किसी बच्चे के कुंडली में छठे घर में राजयोग बन रहा है, ध्यान से सुनना आप लोगों ने, छठे घर में बच्चे के राजयोग बन रहा है, छठा घर नाइन्थ से कौन सा हो जाता है?
नाइन्थ से 10th हो जाता है। इसलिए छठे घर को हम पिता का कर्म स्थान बोलते हैं, पिता का व्यवसाय, पिता का प्रोफेशन बोलते हैं। अब वो बच्चा जो है वो राजयोग लेकर आया, जैसे ही पैदा हुआ दशा भी उसी प्लेनेट की चल रही थी, अचानक से पिता ने राइज करना शुरू कर दिया, एक्सीलेंट राइज किया। इधर बच्चा पैदा हुआ, उधर पिता को प्रमोशन मिल गया जॉब में, टैगलाइन क्या मिल गई, बच्चा बड़ा लक्की है। जबकि अगर आप डेस्टिनीज को इंटरलिंक करके देखें तो इधर फादर का प्रमोशन अपने चार्ट में भी दिखाई देगा और बच्चे के चार्ट में भी दिखाई देगा। मतलब कोई किसी के भाग्य को बदलने या बिगाड़ने नहीं आता, सबका भाग्य या सबकी चीजें डेस्टाइंड तभी हो जाती हैं जब आपका होरोस्कोप बनता है। किसी के नाइन्थ हाउस में सेवेंथ लॉर्ड आ जाता है, किसी के नाइन्थ हाउस में सेवेंथ लॉर्ड आ जाता है। नाइन्थ हाउस भाग्य है, सेवेंथ हाउस पार्टनर है। जन्म पत्री में क्या लिखा होता है? विवाह के उपरांत या विवाह उपरांत इस व्यक्ति का भाग्य उदय होगा। नाइन्थ हाउस में फिफ्थ लॉर्ड बैठता है, प्रथम संतान के बाद इस व्यक्ति का भाग्य उदय होगा। यही सब चीजें बोलते हैं। 10th house में सेवेंथ लॉर्ड बैठा है, 10th house में सेवेंथ लॉर्ड बैठा है, तो स्टेटस किस हाउस से मिल रहा है आप लोगों को? 10th house status का है, सेवेंथ लॉर्ड बैठ गया वहां पर, तो आपका पार्टनर आपको स्टेटस दे रहा है ना। जैसे ही व्यक्ति शादी करेगा, शादी के उपरांत इस व्यक्ति का स्टेटस बढ़ता चला जाए, इसको लोग जानना शुरू कर दें, इसको फेम मिलना शुरू हो जाए। अब यही चीज आपको पार्टनर की कुंडली में भी दिखेगी।
कि जब ऐसा होगा तो ये आएगा। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक हॉरोस्कोप देखा जिसमें सेवंथ लॉर्ड नाइन्थ में है, सेवंथ लॉर्ड नाइन्थ में है, तो मतलब भाग्य का कनेक्शन स्पाउस के साथ बन गया। अब जब स्पाउस की कुंडली देखी तो स्पाउस की कुंडली में चार चार प्लेनेट थर्ड हाउस में बैठे, चार चार प्लेनेट थर्ड हाउस में बैठे हैं। तो जब चार प्लेनेट पार्टनर के चार्ट में बैठे हैं तो वो उसके पार्टनर के लिए कौन से हाउस में आ गए? सब नाइन्थ हाउस में आ गए। Destinies are interlinked. आप डीएनए टेस्टिंग कराते हैं ना कई बार, जब डाउट हो जाता है चीजों पर, ज्योतिष के अंदर डीएनए टेस्टिंग की कोई आवश्यकता नहीं है, कुंडली देख के समझ में आ जाएगा ये मेरा ही डीएनए है किसी और का, विद इन ए सेकंड समझ में आ जाएगा। एक और टेंशन का टॉपिक दे दिया। जब कोई चीज पता चलती है ना तो और सस्पिशियस होकर आदमी वो चीज चेक करता है। तो ये जो डेस्टिनी इंटरलिंक्ड बोली, वापस अपना धन योग पर आते हैं। तो जब धन योग भी बन रहा होता है तो वो व्यर्थ नहीं जाता। हम कहते हैं ना कि एक बच्चे के चार्ट में जो अभी अभी पैदा हुआ है, अगर धन योग स्टार्ट हो गया तो वो कहां से धन अर्जन करेगा? उसको तो धन मिल ही नहीं सकता, वो कुछ कर ही नहीं सकता धन कमाने के लिए। लेकिन उसके इस धन योग का अफेक्ट किसी ना किसी को मिलेगा जरूर। किसको मिलेगा? उस जगह को मिल जाएगा जिस जगह ये धन योग बन रहा होगा या जिस जगह ये धन योग अपने अफेक्ट डाल रहा होगा एस्पेक्ट के द्वारा।
आप सब लोगों ने अब तक अपने अपने धन योग जो है वो देख लिए होंगे कुंडली। किस किस की कुंडली में बन रहे हैं धन योग? लाइक 2, 5, 9, 11 इनके साथ साथ हैं, किस किस के बन रहे हैं? अच्छा, काफी लोग हैं बन रहे हैं, चलो गुड। अब कुछ लोगों के तो बन रहे हैं, उन्होंने देख लिया। ऐसे कितने लोग हैं जिनके बन भी रहे हैं और उनकी दशा भी धन योग की ही चल रही है, चल रही है। अब जितने भी लोग जिनके बन भी रहे हैं और दशा भी धन योग चल रही है, वो ये भी बता दें इस टाइम पर फाइनेंशियल कंडीशंस ठीक है कि बैड है? ओके है, ठीक है, बहुत बढ़िया, क्लियर हो गया, प्रैक्टिकल समझ में आ गया, सामने सामने क्या हो रहा है, कैसे कैसे चीजें काम कर रही हैं। देखिए, ऐसा नहीं है कि कोई दूसरी दशा जो है वो धन नहीं देती, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि दूसरी कोई दशा धन नहीं देती। लेकिन धन योग का मतलब क्या है? धन योग का मतलब है कि आपके वेल्थ पोटेंशियल का बढ़ जाना। Because yoga is a combination basically, या एक प्रॉमिस। और धन योग का मतलब है कि promise of wealth in your horoscope. KP astrology में कहते हैं कि धन योग तब बनता है जब सेकंड सीएसएल आपका 2, 6, 11 जैसे नंबर दे रहा हो, बोलते हैं ना 2, 6, 11। अच्छा, एक दो लोगों को अभी भी धन योग वाले अफेक्ट नहीं आ रहे हैं दशा के बावजूद भी, राइट, यही बोल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं आ रहे तो ले आएंगे। क्यों नहीं आ रहे, इसके दो रीजंस हैं। पहली बात तो ये कि अगर आपकी कुंडली में धन योग है और उसको पूर्ण करने वाली दशा आ रही है तो आपके पास इस समय धन आना चाहिए। अब सेकंड कंडीशन आ जाती है कि धन क्यों नहीं आ रहा योग होने के बाद भी और दशा होने के बाद भी। दो बातें हैं। सबसे पहला, first of all we need to see whether we are utilizing the houses where this Dhan Yoga is forming.
आप उस हाउस को बरत रहे हैं या नहीं बरत रहे जहां पर ये धन योग बन रहा है, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है कि किसी भी प्लैनेट का सही पोटेंशियल, उस प्लैनेट की सही शक्ति, उस प्लैनेट की सही स्ट्रेंथ का अंदाजा आपको कब होता है? आपको तब होता है जब आप उस प्लैनेट की पोजीशन को नवांश में जाकर देखते हैं। अगर मैं अभी के अभी आपको 5 रूल्स दे दूं ना, तो उन 5 रूल्स के बाद में ज्योतिष की आवश्यकता नहीं है, वो 5 रूल्स में जाके खत्म हो जाती है सारी चीज। उन 5 रूल्स में से एक रूल ये है कि आप जिस भी दशा अंतरदशा से गुजर रहे हैं उसके अच्छे या बुरे जैसे भी अफेक्ट हैं, अफेक्ट अच्छे भी हो सकते हैं, अफेक्ट बुरे भी हो सकते हैं, दोनों। तो किसी भी दशा अंतरदशा के अच्छे या बुरे अफेक्ट इस बात पर निर्भर करते हैं कि उस ग्रह में बल कितना है, उस ग्रह में शक्ति कितनी है, और उसकी शक्ति का सही जो पैरामीटर है या जो स्केल है उसका अंदाजा कहां से मिलता है अपने को? जब हम उसकी नवांश पोजीशन देखते हैं। मैंने पहले भी एक चीज बोली थी, शायद आप लोगों को, आप लोगों की क्लास में बोली थी या कहीं और। 5 रूल बता दीजिए ताकि आप नेक्स्ट क्लास ही ना करें। अरे मैं फिर भी बता दूंगा, लेकिन उसके बाद भी आप लोग क्लास करोगे क्योंकि अभी भी बहुत कुछ है, है ना। मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेक्स्ट क्लास में बता दूंगा 5 रूल क्या है। तो नवांश जो है वो ठीक प्लेनेटरी सबलॉर्ड के तरह है। जैसे आप केपी एस्ट्रोलॉजी करते हैं तो केपी एस्ट्रोलॉजी में जब आप प्लेनेटरी स्क्रिप्ट पर काम कर रहे होते हैं तब आप सबसे ज्यादा स्ट्रेस किस पर देते हैं? आप बोलते हैं कि यार इसके सबलॉर्ड पर नजर मारो, इसका सबलॉर्ड अगर फेवरेबल है ना तो इसका मतलब ये प्लेनेट फेवरेबल है, और अगर सबलॉर्ड में इसके प्रॉब्लम है तो ये प्लेनेट जो है ये अच्छा नहीं है। क्योंकि फाइनल जो रिजल्ट्स का जो स्वाद है, जो उसका टेस्ट है, जो इन्वॉल्वमेंट की सही कमिटमेंट है, वो कहीं ना कहीं हमें सबलॉर्ड ने देनी है। हम यही बात बोल के हम केपी में पूरा अपना जो फाइनल जो है वो देते हैं। और यहां पर भी हम प्लैनेट की नवांश पोजीशन को देखकर सामने प्रिडिक्शन देते हैं कि ऐसा होगा। अब देखिए, इसका एग्जाम्पल देता हूं छोटा सा।
किधर गया यार, ये आ गया। चंद्रमा राजयोग बना रहा है कि नहीं? ओ सॉरी, धनयोग बना रहा है कि नहीं? राजयोग बोल दिया, सॉरी। धनयोग है, यस धनयोग है, दिखाई दे रहा है ना सबको। चंद्रमा फिफ्थ लॉर्ड है, मार्स जो है सेकंड और नाइन्थ लॉर्ड है, तो वो बन गया। अब एक काम करते हैं, अब मान लीजिए चंद्रमा की दशा स्टार्ट हो गई, चंद्रमा की दशा स्टार्ट हो गई है, तो इसका मतलब चंद्रमा ने भरपूर धन देना है व्यक्ति को, अच्छा धन देना है। अब क्या करते हैं, अब हम चंद्रमा की नवांश पोजीशन देखते हैं। चेक कीजिए चंद्रमा नवांश में कैसा है, चंद्रमा कैसा है नवांश में, आप सब लोगों को दिख रहा होगा कैसा है चंद्रमा। अब ये धन योग का, इस धन योग का जो इंटेंसिटी है वो अगर हम नॉर्मली एक परसेंटेज वाइज देखें तो ये धन योग कितना ऑपरेट करेगा, तो हम कहेंगे 100%, 100% जो है ये धन योग काम करेगा इस कुंडली, 100%। क्यों? क्योंकि चंद्रमा जो है वो यहाँ एग्जॉल्टेशन में आ गया, ठीक है। और वैसे आप लोगों को बता दूं कि उस कुंडली में चंद्रमा का जो सब लॉर्ड है वो सब लॉर्ड भी 5 11 या 6 11 जैसे नंबर लेकर चल रहा है, तो आप उधर से और इधर से दोनों जगह से कंफर्म कर सकते हो।
हालांकि कई दफा पराशरी ज्योतिष जिस चीज को ओके कर रहा होता है उसमें कई दफा केपी एस्ट्रोलॉजी के साथ में सब लॉर्ड लेवल पर थोड़ा सा मिसमैच हो जाता है। लाइक आपको 11 नहीं दिख रहा होता उधर, लेकिन इधर जो है वो व्यक्ति भरपूर धन कमा रहा होता है। वो किस कारण? उसके दो कारण हैं। एक तो उसकी कुंडली में धन योग बन रहा है, दूसरा उस ग्रह की दशा चल रही है, और तीसरा उस ग्रह को नवांश के अंदर भी पूरी मजबूती मिली हुई। अगर ये तीनों कंडीशंस हैं तो आपको उस टाइम पीरियड पर भरपूर पैसा मिलेगा, उस समय पर आपको भरपूर पैसा मिलेगा। If second and fifth lord is same, it's also धन योग। देखिए, हम नॉर्मली धन योग में सेकंड, फिफ्थ, नाइन्थ एंड 11th को लेते हैं, लेकिन यहां पर जो मुख्य धन के भाव हैं, जो प्राइम हाउस है धन के यहां पर, वो सेकंड एंड 11th है। फिफ्थ और नाइन्थ जो है वो उसको एक प्रकार की मजबूती प्रदान कर देते हैं। इसलिए कई कुंडलियों में आप लोग देखोगे वहां पर सेकंड लॉर्ड और 11th Lord एक ही प्लेनेट बन जाता है। एक्वेरियस लग्ना, कुंभ लग्ना, Jupiter rules second and 11th। Leo लग्ना, सिंह लग्ना में Mercury rules second and 11th। यहां पर ये जो दो प्लैनेट्स हैं ये अकेले धन योग बना सकते हैं, लेकिन स्टिल हम लोगों का ये मानना है कि कहीं ना कहीं कुंडली में आपके पास वो दोनों प्लैनेट्स आ जाएं किसी भी तरीके से तो ज्यादा बढ़िया है, पोटेंशियल उतना ज्यादा बढ़ने लगता है। त्रिषडाया 3 6 11 को लेते हैं भाई, त्रिषडाया में 3 6 11 आता है, ठीक है, त्रिषडाया में 3 6 11 आता है, तो थर्ड और सिक्स्थ को तो हटा ही दो, थर्ड को और सिक्स्थ को तो हटा दो, इसको तो धन योग में हमने काउंट ही नहीं किया। धन योग में तो त्रिषडाया का सिर्फ एक हाउस जो है वो पिक्चर में आया, that is 11th house. हाँ, अगर आप पूछना चाहते हैं कि 11th Lord का टाइम पीरियड चल रहा है, 11th Lord का टाइम पीरियड चल रहा है और साथ में उसके सेकंड, नाइन्थ या कुछ ऐसा कंबाइंड है, तो क्या उस टाइम पर पैसा आएगा? 100% आएगा, बिल्कुल आएगा। लेकिन बात फिर वही उठेगी कि क्या 11th त्रिषडाया लॉर्ड बनकर कुछ हार्म नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा, डेफिनेटली करेगा। उसने अपना काम बिल्कुल करना है क्योंकि वो फंक्शनल मैलेफिक भी है चार्ट का। लेकिन मैंने क्या बोला था त्रिषडाया लॉर्ड के लिए कि त्रिषडाया लॉर्ड जो है वो आपको किस लेवल पर ज्यादा हार्म करेगा? आपको पर्सनल लेवल पर ज्यादा हार्म करेगा, मटीरियलिस्टिक लेवल पर वो उतनी प्रॉब्लम्स आपको नहीं देगा। अंतरदशा is also good for dhan yog, definitely antardasha is good, but महादशा महादशा है भाई। अब कोई चीज बिट्स एंड पीसेस में मिल रही है और कोई चीज पूरी की पूरी साबुत एज it is आपको मिल गई, तो दोनों में डिफरेंस है ना। महादशा तो पूरा का पूरा एक, मतलब आपको पूरा अमाउंट एक साथ मिल गया कि ये पकड़ो भाई, जो भी आपका अमाउंट बनता है वो महादशा है। अब अंतरदशा आ गई, मिलने थे आपको 10 रुपए, मिले आपको उसमें से 2 या 3 रुपए की, लो यार पकड़ लो, ठीक है। हालांकि वो बात अलग है कि आपको अंतरदशा भी आके हंसा जाएगी, आप खुश हो जाओगे, लेकिन स्टिल वो उतना काम नहीं कर पाएगी। Is dhan yog only checked in lagna chart? Every yog has to be checked in lagna chart first, and then you can reconfirm that yoga in other ascendants like Chandra Kundali or any other Kundali. But सबसे पहले वो लग्न कुंडली के अंदर बनना चाहिए, उसके बाद में फिर बात आती है किसी और चीज की। तो मेष लगन की कुंडली में वीनस जुपिटर धन योग बनाएंगे, वीनस सन धन योग बनाएंगे, जुपिटर सैटर्न धन योग बनाएंगे, धन योग के लिए क्या कीजिए आप लोग, सबसे पहले अपने लग्न को मार्क कीजिए। अपने लग्न में राजयोग अलग मेंशन करके रखिए, धन योग अलग मेंशन करके रखिए और त्रिषडाया लॉर्ड्स को अलग मेंशन करके रखिए। इनकी कैटेगराइजेशन कर दीजिए। ये प्लैनेट धन योग में भी है। अब कई प्लैनेट्स क्या होते हैं, कई प्लैनेट्स आपको धन योग में भी इन्वॉल्व मिलेंगे और राजयोग में भी इन्वॉल्व। अब वो प्लैनेट आपकी कुंडली के वो प्लैनेट होते हैं जो कुछ भी कर सकते हैं, जिसमें लाइक आप बोल सकते हैं स्काई is the limit. अब मोदी जी की कुंडली को लेकर हमेशा ये एक संशय रहा है कि वो सातवें लग्न के हैं कि आठवें लग्न के हैं, लेकिन अगर वो स्कॉर्पियो लग्न के हैं तो आप देखेंगे कि स्कॉर्पियो के अंदर दो प्लैनेट्स बैठे हुए हैं उनके लग्न, एक लग्न लॉर्ड मंगल और दूसरा नाइन्थ लॉर्ड चंद्रमा। मार्स और मून का कॉम्बिनेशन बन रहा है। तो फर्स्ट और नाइन्थ लॉर्ड कंबाइंड हो गए, लग्न में कंबाइंड हो गए। क्या है ये? राजयोग है। क्या है? विष्णु लक्ष्मी योग है। आप चेक कीजिए, वो दो बार अभी तक पीएम बने हैं और दोनों बार उनका दशा किसका रहा है? महादशा। दोनों बार एक ही महादशा में रहे हैं। That mahadasha is of Chandrama. कौन चंद्रमा? वो चंद्रमा जो राजयोग में इन्वॉल्व है। मतलब क्या है? मतलब बड़ा साफ है, आपको स्टेटस बहुत हाई चाहिए, चेक कीजिए इस टाइम राजयोग ऑपरेट कर रहा है या नहीं कर रहा। आपको पैसा भरपूर चाहिए, चेक कीजिए आपका वेल्थ रिलेटेड कोई योगा ऑपरेट कर रहा है या नहीं कर रहा। एक और चीज, जब आपका वेल्थ योग ऑपरेट करता है उस टाइम आप धन के लिए एफर्ट्स जितने ज्यादा करेंगे उतना अच्छा आपको पैसा आ जाए। जब राजयोग ऑपरेट करेगा तब अपने स्टेटस को बढ़ाने के लिए जो आप प्रयास करेंगे आपका स्टेटस उतना ज्यादा बढ़ जाए। लेकिन इन सब चीजों को सबसे पहले आप महादशा के अकॉर्डिंग देखिए।
सर कंजंक्शन वाले धन योग में सपोज मार्स, जुपिटर, सैटर्न जैसे प्लेनेट धन योग बना रहे हों तो इनकी एक्स्ट्रा दृष्टि भी काम करेगी योग यूटिलाइज करने में? एक्स्ट्रा दृष्टि, यार ये मैं बात नहीं समझा, दृष्टि एक्स्ट्रा कब से होने लग गई? एक्स्ट्रा तो दृष्टि नहीं होती, दृष्टि तो स्पेसिफिक है। ये तो ऐसा हो गया कहीं पे बैठे हैं कि सांबर डोसा खा रहे हैं और बोल रहे थोड़ा एक्स्ट्रा सांबर दे दीजिए, ऐसा थोड़ी होगा भाई। स्पेशल एस्पेक्ट मींस में भी एक्स्ट्रा, देखिए एक्स्ट्रा का मतलब तो आप ये पूछना चाह रहे हैं कि मान लीजिए दो प्लैनेट्स हैं वो कंबाइंड है और उनकी दृष्टि योग बनने वाले हाउस के अलावा कहीं और चली गई एंड then वो हाउस काम कर जाएंगे क्या, ये आप पूछना चाह रहे हैं? डेफिनेटली उस हाउस पर थोड़ा अफेक्ट तो जाएगा, लेकिन प्राइमरीली वही हाउस काम करेंगे जहां पर वो योग बन रहा है। वो प्लेटफॉर्म ऐसे नहीं बदलेगा कि मान लीजिए सेवंथ हाउस में बन रहा है तो हम बोलेंगे यार पार्टनर के थ्रू पैसा आ जाएगा बहुत बढ़िया, या बिजनेस के थ्रू आ जाएगा, लेकिन वहां पर एक प्लेनेट है सैटर्न जो इन्वॉल्व है, उसने अपनी तीसरी दृष्टि जो है वो नाइन्थ पे डाल दी, तो आप बोल रहे हैं कि भाई ठीक है नाइन्थ हाउस धन दे देगा, तो ठीक है नाइन्थ हाउस पर थोड़ा सा अफेक्ट जाएगा, लेकिन प्राइमरी हाउस जो काम करेगा वो सेवंथ ही करेगा, क्योंकि धन योग या राजयोग बन वहां पर रहा है। How much wealth a person will earn, can that be understand through dhan yog? अब भाई ये जो how much शब्द है ना, इस पर बहुत ज्यादा रिसर्च की आवश्यकता है। खैर कभी कोशिश करेंगे इस पर भी आए कि एग्जैक्ट बता दें कि हाँ भाई इतना पर्टिकुलर अमाउंट आप कमा सकते हो या नहीं कमा सकते। लेकिन इसको लेकर ना मैंने थोड़ा काम पहले किया था, उसके बीच में फिर मैंने छोड़ दिया, लेकिन जितना किया था उसका थोड़ा सा आपको डिटेलिंग कर रहा हूं कि मैंने एक ही टाइप के दो हॉरोस्कोप्स देखे थे, ठीक है, मतलब ए और बी, दोनों की कंडीशन एक जैसी है हॉरोस्कोप्स की, और दोनों ही लगभग उसी दशा पैटर्न पर चल रहे हैं, वही दशाएं चल रही हैं, सब कुछ वैसा सा है। एक जो है वो लैक्स में अर्न कर रहा है और एक जो है वो करोड़ में अर्न कर रहा है। अगर आप नॉर्मली देखो तो दोनों अच्छा पैसा कमा रहे हैं, दोनों ठीक ठाक कमा रहे हैं, वो भी 5-6 लाख रुपया कमा रहा होगा जिसको मैं लैक्स में बता रहा हूँ, और वो भी बहुत बढ़िया पैसा बना रहा है जो सीआर में बना रहा है। तो अब हो सकता है कि वो जो व्यक्ति जो बहुत ज्यादा अमाउंट में बना रहा है वो एफर्ट्स ज्यादा कर रहा है या यूटिलाइजेशन बहुत कंप्लीट रूप से कर रहा है उन हाउसेस की, लेकिन ये है कि पैसा दोनों को ही लगभग आ रहा है। अच्छा, तो यहां पर ऐसा कोई पर्टिकुलर पैरामीटर या कोई स्केल नहीं है जिसपे हम मतलब बिल्कुल मार्क करके ये बोल सके कि भाई ये सीआर में जाएगी वैल्यू है, ये इतने में जाएगी। लेकिन हाँ, एक अच्छा हैंडसम अमाउंट आपको मिलेगा जो आपको लगेगा कि हाँ भाई मैंने पैसा कमाया है। ठीक है, तो ये धन योग है। अरे भैया एनिमी होंगे रिजवान जी तब भी वो पैसा तो बनाएगा बनाएगा, थोड़ा बनाने में मशक्कत जरूर होगी, थोड़ा बहुत इधर उधर होगा, थोड़े एफर्ट्स ज्यादा करने पड़ जाएंगे, एनिमिटी है, थोड़े हर्डल्स आएंगे, बट पैसा तो वो बनाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही था। नेक्स्ट वीक क्लास को एक्सटेंड करेंगे, थोड़ा कंप्लीट करेंगे आज के पोर्शन को भी, बट अभी के लिए जो आपको चीज पता चली है वो धन योग के रूप में पता चली है। इसको स्टडी कीजिएगा, बाकी कुंडलियों पर लगाकर देखिएगा कि किसकी कुंडली में धन योग बना, वो दशा कब आई, उस दशा में व्यक्ति ने वेल्थ एक्यूमुलेट की या नहीं की, उसका यस और नो इकट्ठा करके रखिएगा। प्रैक्टिस अवश्य कीजिए, हॉरोस्कोप ज्यादा से ज्यादा देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये नहीं करते हैं तो कोई फायदा नहीं है कुछ भी सीखने का। और प्रैक्टिस करते जाते हैं करते जाते हैं तो पराशरी आपके टिप्स पर हो जाएगी, आपको पराशरी ही अच्छी लगने लगेगी, आपको लगेगा कि यार खामो खाम केपी में 2 6 11 ये सब कर रहे हैं, पराशरी भी बहुत अच्छा और बहुत सिंप्लीफाई करके चीजों को बता देती है। ठीक है, तो डिपेंड करता है आप कितनी प्रैक्टिस करते हैं। Do our relatives dasha also affect us? मैंने अभी क्या बताया भाई कि रिलेटिव, जो रिलेटिव की दशा दिखा रही होगी वही दशा आपकी दिखा रही होगी। अगर पड़ोस के अंदर, अगर मेरे पड़ोस में मारधाड़ हो रही है तो वो मारधाड़ उनके हॉरोस्कोप में भी दिखेगी और वो मेरे में भी दिखेगी कि इस टाइम इस व्यक्ति के पड़ोस में ये सब होगा। ठीक है, तो हम तो डीएनए की बात कर रहे हैं, या तो पड़ोस तक भी पहुंच जाता है आदमी कुंडली को अगर ढंग से देखे। ठीक है, मान लीजिए छठे घर में आपके तीसरा लॉर्ड बैठ गया, छठे घर में तीसरा लॉर्ड बैठ गया तो किसके साथ दुश्मनी हो जाएगी? पड़ोसी के साथ हो जाएगी, राइट? क्लियर? चलिए नेक्स्ट टाइम राहु केतु को लेकर बात करेंगे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि, जय श्री राम।